नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई एक अमेरिकन फिल्म के बारे में जिसका नाम है फेयर प्ले। ये एक एरोटिक ड्रामा फिल्म है जहाँ पे इसको देखने के बाद मेरा जो ओपिनियन बनता है उसको मैं अगर आपको बताऊं तो मेरे लिए फिल्म एक डिसेंट सी वन टाइम वॉच मूवी साबित होती है। देखिए दोस्तों, इसकी कहानी में कोई नयापन नहीं था, कुछ ऐसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कहानी नहीं थी, लेकिन फिर भी आप इस मूवी के साथ कुछ ना कुछ सीख सकते हो। एक टॉक्सिक रिलेशनशिप कैसी होती है ये आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगी। फिल्म की बेसिक स्टोरी लाइन की बात करें तो एमिली और ल्यूक दोनों एनालिस्ट की जॉब करते हैं एक ही कंपनी के अंदर और दोनों एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में होते हैं। एक बार एमिली को ये पता चलता है कि ल्यूक को पीएम बना दिया जाएगा, मतलब वहाँ का जो हाई पोस्ट है वो ल्यूक को दी जाएगी। और वो ल्यूक को जब ये चीज़ बताती है तो दोनों पार्टी करते हैं, सेक्स वगैरह करते हैं और एंजॉय करते हैं। लेकिन दूसरे ही दिन पता चलता है कि लुक को नहीं एमिली को एज अ पीएम बनाया जाएगा। अब वहाँ पे लुक की जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, लुक का जो ईगो है वो हर्ट हो जाता है और उन दोनों की जो रिलेशनशिप है वो कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाती है। तो क्या दोनों की रिलेशनशिप अब अच्छे से आगे बढ़ पाती है या नहीं, ये जानने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। इस फिल्म में मुझे जो सबसे बढ़िया चीज़ लगी है वो है इसके दो मेन कैरेक्टर एमिली और लुक। उन दोनों कैरेक्टर से आप अपने जीवन में बहुत कुछ सीख सकते हो। जैसे कि जो एमिली का कैरेक्टर है, जब उसको पता चलता है कि लुक को पीएम बना दिया जा रहा है तो वो अंदर से बहुत ज़्यादा खुश होती है, वो लुक के साथ सेलिब्रेट करती है, उसके अंदर कोई भी जलन वगैरह नहीं होती। लेकिन उसके उलट में जब लुक का कैरेक्टर को पता चलता है कि एमिली को पीएम बना दिया जा रहा है, उसका ईगो हर्ट हो जा रहा है, वो ये सहन नहीं कर पा रहा कि एमिली मुझसे कैसे आगे बढ़ जा रही है। तो ये चीज़ आप इस फिल्म से सीख सकते हो। इसके अलावा जो एमिली का कैरेक्टर है वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वो हर संभव प्रयास कर रही है लुक को आगे बढ़ाने के लिए। वो अपने बॉस से सिफारिश कर रही है, उसको एक अपॉर्चुनिटी दे जा रही है कंपनी में एक बड़ा प्रोजेक्ट लेने के लिए, लेकिन लुक वहां पे भी गलती कर दे रहा है, वो कंपनी को घाटे में ले जा रहा है। लेकिन एमिली की सूझबूझ से कंपनी वापस से निकल पड़ती है और कंपनी को प्रॉफिट भी हो जाता है। तो ये चीज़ भी आप सीख सकते हो कि अच्छी अपॉर्चुनिटी को कैसे ग्रैब किया जाता है। और जो लुक की मानसिकता है, जो उसका ईगो हर्ट हो जा रहा है कि उसका पार्टनर कैसे आगे निकल गई, ये मानसिकता आजकल हम सभी लोगों में देखी जा रही है। चलो पार्टनर नहीं, लेकिन हमारे जो दोस्त वगैरह है, हमारे जो कलीग है, हमारे जो पड़ोसी है, वो हमसे कैसे आगे निकल गए, वो हमारा ईगो हर्ट हो जाता है। तो ऐसा हम चीज़ आजकल की दुनिया में देख रहे हैं, तो वैसा नहीं होना चाहिए। सक्सेस क्या है वही मैटर करती है। दूसरों के लिए सक्सेस क्या है, एक मिडिल क्लास के लिए पैसा कमाना सक्सेस है, एक सिंगर के लिए उसके जो गाने हैं वो पॉपुलर होना सक्सेस है, एक फिल्म स्टार के लिए उसकी फिल्में चलना सक्सेस है। तो सक्सेस अलग अलग चीज़ पे मैटर करता है, सिर्फ पैसे कमाना ही सक्सेस नहीं होता। तो ये चीज़ से आप बहुत कुछ सीख सकते हो। लेकिन अगर आप सिर्फ सेक्स, न्यूडिटी और यही चीज़ देखना चाहते हो तो ये फिल्म आपके काम की नहीं है। कुछ एडल्ट वगैरह सीन आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे, लेकिन अगर आपको सिर्फ वही देखना है तो आप इस फिल्म से कुछ भी नहीं सीख सकते। तो दोस्तों यही था इस फिल्म में। अगर आप स्टोरी पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर आप एंटरटेनमेंट पर्पज से इस फिल्म को देख रहे हो तो ये फिल्म आपको कुछ ज़्यादा एक्साइट नहीं करती, फिल्म इतना ज़्यादा एंटरटेन भी नहीं कर पाती।
लेकिन अगर आप फिल्म की फिलोसॉफी को समझते हो, फिल्म के कैरेक्टर्स को समझते हो, तो ये फिल्म आपको एक बार के लिए तो पसंद आ सकती है। बाकी जिसको यही सब सीन्स देखना है कि मुझे सेक्स वगैरह के सीन देखना है, तब भी आप एक बार के लिए ये फिल्म को देख सकते हो। ये फिल्म आपको नेटफ्लिक्स पे हिंदी लैंग्वेज में देखने को मिल जाएगी और इस फिल्म की जो लेंथ है वो एक घंटे पचास मिनट के आसपास है। मैं इस फिल्म को दूंगा 6.5 आउट ऑफ 10 स्टार्स। आपको ये रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा और ये रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री राम।